बिहार के किसानों के लिए सरकार एक और अच्छी खबर लेकर आई है कि अब आपको खाद के लिए कहीं और भटकना नहीं पड़ेगा, बल्कि आपको खाद आपके बिहार में ही मिल जाएगा। बिहार के बेगूसराय में बरौनी खाद कारखाना में खाद बनकर तैयार हो चुका है और अब बाजार में जाने के लिए ट्रक में भी लोड किया जा चुका है। आपको बता दें कि बरौनी खाद कारखाना में नीम कोटेड यूरिया का उत्पादन शुरू हो चुका है, जिससे बेगूसराय के किसानों को काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलेगा। हालांकि केवल बेगूसराय ही नहीं बल्कि बिहार के सभी किसानों के लिए ये खाद मार्केट में सप्लाई होना शुरू हो चुका है। ये खाद बिहार के अलावा झारखंड, पश्चिम बंगाल समेत देश के सभी राज्यों में भेजा जाएगा, जो बिहार के लिए वाकई में गौरव की बात है। इस वीडियो में जानते हैं कि बिहार का गौरव बरौनी खाद कारखाना किस तरीके से बिहार के लिए फायदेमंद होगा और इस कारखाने के खाद से बिहार के किसानों को कितना ज़्यादा फायदा मिलेगा। इन सभी बातों को विस्तार से आपको बताया जाएगा। इससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। आपको बता दें कि एक समय बेगूसराय का बरौनी खाद कारखाना बिहार का गौरव हुआ करता था, लेकिन कई साल पहले इस कारखाने को बंद कर दिया गया। लेकिन अब 22 साल बाद फिर से इस कारखाने में यूरिया खाद का उत्पादन शुरू हो चुका है, जिसकी शुरुआत 2018 में की गई थी। 2018 में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस प्लांट की शुरुआत की थी, जिसको बनाने में तिरासी सौ सतासी करोड़ रुपए खर्च किए गए थे। प्लांट को बनाने में लगभग 50 महीने का वक्त लग गया, लेकिन अब जब ये प्लांट बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है और अब इस कारखाने से नीम कोटेड यूरिया को तैयार किया जाता है, जिसका सप्लाई बिहार सहित आसपास के सभी राज्यों में किया जाएगा। प्रधानमंत्री ने 2018 में वन नेशन वन फर्टिलाइजर के तहत पुनर्निर्माण के लिए बिहार के बेगूसराय के खाद कारखाने का शिलान्यास किया था और अब जब यहाँ पर यूरिया का उत्पादन शुरू हो गया है तो आसपास के सभी किसान इस बात से बेहद खुश हैं। आपको बता दें कि 1999 में बरौनी खाद कारखाना बंद कर दिया गया था, क्योंकि ये कारखाना काफ़ी घाटे में चल रहा था। लेकिन 2018 में कारखाने की फिर से शुरुआत की गई और अक्टूबर महीने में नीम कोटेड यूरिया का उत्पादन शुरू हो चुका है। लेकिन अब ये यूरिया खाद तैयार हो चुका है और बाजार में बिकने के लिए ट्रक में लोड भी कर दिया गया है। इंतज़ार बस इस बात की है कि अब इन सभी खाद को पूरे बिहार में सप्लाई किया जाएगा। इस कारखाने में अड़तीस सौ पचास मैट्रिक टन यूरिया खाद हर रोज तैयार किया जाएगा और स्थानीय लोगों ने बताया कि बरौनी खाद कारखाना शुरू होने के बाद से यहाँ के किसान काफ़ी ज़्यादा खुश हैं और अब उन्हें खाद की किल्लत से निजात मिल जाएगा। यहाँ बरौनी में खाद तैयार कर लेने के बाद यहाँ के किसानों को सस्ते दामों में खाद दिया जाएगा और ये खाद बिल्कुल समय पर मिलेगा।
इस कारखाने की शुरुआत के बाद केवल खाद की ही समस्या से निजात नहीं मिला है, बल्कि इस कारखाने ने हजारों लोगों को रोजगार दिया है। मौजूदा समय में इस कारखाने में 400 स्थानीय कर्मचारी के साथ साथ चार से पाँच हजार लोगों को रोजगार मिला है। इस कारखाने के बारे में बेगूसराय के सांसद सह केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा कि कारखाने में खाद का उत्पादन शुरू हो गया है और अब इस कारखाने के खाद से होने वाले लाभ में सबसे पहले प्राथमिकता बिहार को दी जाएगी और बिहार में भी सबसे ज़्यादा अहमियत बेगूसराय को मिलेगा। इसको लेकर सरकार और जिला प्रशासन के साथ बातचीत की जाएगी ताकि बेगूसराय के किसानों को इसका भरपूर लाभ मिल सके। बाकी कुल मिलाकर बात यही है कि यूरिया खाद के सप्लाई से लोगों को एक बड़ी खुशखबरी मिली है और इसके साथ साथ बिहार के लिए ये बेहद खुशी की बात है कि बिहार का खाद पूरे राज्य में जाएगा, जिसे इस कारखाने से लाभ मिलेगा और ये बात किसानों के लिए बेहद खुशी की बात है। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।